Hello dear students, welcome to AEC Plus, a digital platform of advance engineering classes. और आप हैं इस SSC JE Mains के प्रैक्टिस सेशन में, जहां हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हैं which are of the level जो कि SSC JE Mains में एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं, जो कि गेट और आईएएस के प्रीवियस ईयर्स ऐसे क्वेश्चंस हैं और उस लेवल तक के क्वेश्चंस हैं जो कि कंसेप्चुअली भी हैं और ऐसे SSC JE Mains के अंदर एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं into this second lecture of hydrology. हम क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं from the infiltration, from the direct run off hydrograph, from the hydrograph part. तो देखते हैं क्या करके क्वेश्चन कैसे हमारे पास बन रहे हैं। क्वेश्चन है, a 4 hour storm had a 4 centimeter of rainfall and the resulting direct runoff was 2 centimeter. If the phi index remains at the same value, the runoff due to 10 centimeter of rainfall in 8 hours in the catchment is. आप लोग ये जानते हैं बेसिक सा फॉर्मूला है, फाई इंडेक्स का मतलब होता है, फाई इंडेक्स का मतलब होता है कितना रेनफॉल हुआ minus the runoff divided by time period, जितने समय के लिए हमें एक्सेस रन ऑफ मिलता है या इफेक्टिव रन ऑफ या इफेक्टिव रेनफॉल मिलती है। तो ऐसे में अगर फाई इंडेक्स बराबर है तो आप कर लो phi of A is equal to phi of B. तो इसे लिखा जा सकता है क्या, rainfall of A minus run off of A divided by वो टाइम पीरियड जितने समय के लिए एक्सेस या इफेक्टिव रेनफॉल क्रिएट हुई, should be equal to rainfall of B minus run off of B divided by time period of B, जितने समय के लिए इफेक्टिव रेनफॉल हुई जो कि कंट्रीब्यूट करती रन ऑफ में। तो यहां से लिखा जा सकता है क्या, we can write it as, data सारा गिवन है कि 4 सेंटीमीटर की रेनफॉल होती है और 2 सेंटीमीटर रन ऑफ होता है जब रेनफॉल हमारे पास 4 सेंटीमीटर की हुई, सॉरी 4 आवर ड्यूरेशन की हुई। और वहीं पर पूछा है कि अगर 10 सेंटीमीटर की रेनफॉल हो जाती है तो बताइए रन ऑफ कितना होगा अगर वही वही रेनफॉल 8 घंटे तक चलती है तो। तो ऐसे में एक सिंगल अननोन है, निकाला जा सकता है, this is equal to twice और ये बनेगा 4 सेंटीमीटर माइनस 2 सेंटीमीटर मतलब 2 सेंटीमीटर, और 2 इधर जाएगा बनेगा 4 सेंटीमीटर, आर इधर आएगा 4 उधर जाएगा बचेगा आरबी कितना, RB is coming out to be how much, 6 centimetre. Answer क्या आना चाहिए, A should be the correct answer. Clear है बात? चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। Consider the following chemical emulsions. चार तरह केमिकल से, methyl alcohol, stearyl alcohol, cetyl alcohol, kerosene. Which of the above chemical emulsion is or are used to minimize the loss of water through the process of evaporation? तो इसमें से हमारे पास दो केमिकल है, स्टेराइल अल्कोहल और सिटाइल अल्कोहल। ये दोनों ऐसे केमिकल हैं जो कि हमारे पास नॉन टॉक्सिक है, कलरलेस है, ऑर्डरलेस है, और हमारे पास ये कराते हैं क्या, easy exchange of gases, easy exchange of O2, मतलब गैसेस कह लो, but but stops stops vapours to exit. तो एक हमारे पास पतली सी लेयर बना लेते हैं लिक्विड के ऊपर, जिसको हमें जिसका इवेपोरेशन रोकना है, तो वेपर्स को निकलने नहीं देता, लेकिन हाँ गैसेस का एक्सचेंज बहुत आसानी से हो जाता है, रेफर्ड एज एन इम्परमिएबल या फिर referred as an semi permeable membrane. तो यही दो केमिकल है जो कि हमारे पास लगभग लगभग 3.5 न्यूटन पर डे की quantity per hectare of the surface area पर लगाने पर हमारे पास सफिशिएंट अमाउंट ऑफ इवेपोरेशन को लॉसेस को रोका जा सकता है। तो हमारे पास kerosene would not be the correct answer, methyl alcohol will not be the correct answer. Answer क्या हो जाएगा? Two and three, D is going to be the correct answer. आगे बात करते हैं। The rainfall on five successive days on a catchment was तीन नौ सॉरी तीन छह नौ पांच एक सेंटीमीटर रिस्पेक्टिवली। अगर phi index for the storm can be assumed to be three centimetre per day, the total direct runoff from the catchment storm due to this या due to this storm is क्या होगा? तो पहले तो ये समझो कि आपके पास एनी रेनफॉल, एनी रेनफॉल किससे छोटी हो, लेस देन फाई इंडेक्स, क्या करना है उसको, उसको क्या करना है, निग्लेक्ट करना है या फिर उसे जो है वो अवॉइड करना है। Avoid in calculation and time period also, उतने टाइम पीरियड को भी आपको अवॉइड करके चलना है। तो यहां पर एक तो आपके पास तीन सेंटीमीटर की rainfall less than equal to कह लो, और साथ में एक सेंटीमीटर की रेनफॉल, ये दोनों ही क्या है, फाई इंडेक्स से छोटी आ रही है, क्योंकि phi index three centimetre per day के बराबर है। तो हम लिख सकते हैं therefore phi index equal to six plus nine plus five minus total direct run off पूछा है तो पता ही नहीं उसकी वैल्यू कितनी है, लिखा आर डिवाइडेड बाय कितना टाइम पीरियड, तो पांच दिनों तक ऐसी रेनफॉल होती है जिसमें से दो एक्सक्लूड कर दिए तो बचा क्या हमारे पास, सिर्फ थ्री डेज। तो आंसर आ जाएगा हमारे पास, this is coming out to be how much, three centimetre per day. ये बनेगा nine and six fifteen, fifteen plus twenty to twenty minus R divided by three, ये बनेगा nine centimetre per day, per day से गया डे चला गया, बचा nine centimetre equal to twenty centimetre minus R, तो ये बचेगा हमारे पास R equal to eleven centimetre. Answer क्या आ जाएगा हमारे पास, A is going to be the correct answer. तो इस तरह समझा जा सकता है कि हमारे पास पहला वाला ऑर्डिनेट और लास्ट वाला ordinate are not going to contribute to the run off, तो सिर्फ इन तीन को ही हम काउंट करके चलेंगे, छह, नौ और पांच वाले को। चलिए अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। Relative humidity H is a measure of air's capacity at its existing temperature to absorb further moisture and is defined by the relation what? देखो ह्यूमिडिटी का मतलब क्या होता है, ह्यूमिडिटी का मतलब होता है मॉइस्चर इन एटमॉस्फेयर, और रिलेटिव ह्यूमिडिटी का मतलब होता है moisture in atmosphere with respect to saturation value, with respect to saturation value. जितनी भी सैचुरेशन की वैल्यू होगी उसके रिस्पेक्ट में कितना मॉइस्चर है एटमॉस्फेयर में, उसी को कहते हैं रिलेटिव ह्यूमिडिटी। और हमारे पास this can be referred as E divided by E S into hundred, जहां पर ये बनता है हमारे पास क्या, वेपर, हमारे पास वेपर प्रेशर कह लो या वेपर कह लो, डायरेक्टली वेपर प्रेशर कह लो, कितना वेपर प्रेशर है with respect to saturation vapour pressure, saturation vapour pressure. जितने वेपर होंगे उतना ही प्रेशर लगेगा, जितने मैक्सिमम प्रेशर, जिसे जितने मैक्सिमम वेपर हो सकते हैं उतना ही मैक्सिमम वेपर प्रेशर लग सकता है, उसे कहते हैं सैचुरेशन वेपर प्रेशर। तो कितना हमारे पास वेपर्स प्रेजेंट है एटमॉस्फेयर में, हम उससे पता लगा सकते हैं विद रिस्पेक्ट टू सैचुरेशन की और कितने वेपर आ सकते हैं हमारे एटमॉस्फेयर में। तो हमारे पास हम यहां पर रिफर, रेफर कर सकते हैं, ये गलत हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, only A is going to be correct answer. Moisture atmosphere में कितने with respect to saturation value कितने हो सकते हैं, उसी को रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहा जाता है। कैसे मेजर करते हैं रिलेटिव ह्यूमिडिटी को? हम मेजर करते हैं हाइग्रोमीटर से। हम हाइग्रोमीटर से पता लगाते हैं कितना मॉइस्चर कंटेंट हमारे पास अभी प्रेजेंट है with respect to the saturation value. ये रिलेटिव ह्यूमिडिटी किससे इफेक्ट होती है? ये इफेक्ट होती है ऑलरेडी प्रेजेंट कितने मॉइस्चर एटमॉस्फेयर में, टेम्परेचर कंडीशन, प्रेशर कंडीशन सब पे डिपेंड करती है। तो आंसर क्या हो जाएगा? A is going to be the correct answer. अगला सवाल पूछा है हमसे, तो question numbering is relatively change, ठीक है। A catchment consists of 30% area with runoff coefficient of 0.4 and the remaining 70% area with runoff coefficient of 0.6. The equivalent runoff coefficient will be कितना होगा? तो देखो आपको ये पता होना चाहिए कि जो आपके पास रनऑफ होता है, रनऑफ आप अगर इक्विवेलेंट की बात करोगे तो ये होता है आपका डिपेंड करेगा अलग अलग एरिया की कंडीशंस के ऊपर। अगर आप रन ऑफ कोएफिशिएंट को के से लिखते हो, के इक्विवेलेंट लिखते हो आप इसे, तो this can be referred as K one A one plus K two A two with respect to total area से डिवीजन कर लेते हैं A one plus A two. हर एक एरिया अलग अलग प्रकार का एरिया और उस अलग अलग प्रकार के एरिया का कितना रन ऑफ कोएफिशिएंट है डिपेंडिंग अपॉन दी परवियस और इम्परवियस नेचर। जितना इम्परवियस होगा उतना ज्यादा रन ऑफ कोएफिशिएंट वैल्यू होगी, जितना कम हमारे पास इम्परवियस होगा या जितना ज्यादा परवियस होगा उतनी ही कम इसकी रन ऑफ कोएफिशिएंट की वैल्यू होगी। तो यहां पर हमारे पास we can refer it to as थर्टी परसेंट एरिया की बात कर रहा है तो हम इसको डायरेक्टली परसेंटेज के फॉर्म में भी लेके चल सकते हैं। रन ऑफ कोएफिशिएंट है जीरो पॉइंट फोर के बराबर, तो zero point four into thirty percent area मतलब जीरो पॉइंट थ्री प्लस अगला हमारे पास रन ऑफ कोएफिशिएंट है जीरो पॉइंट सिक्स का फॉर द एरिया जीरो पॉइंट सेवन मतलब सेवेंटी परसेंट के लिए डिवाइडेड बाय zero point three plus zero point seven. तो अब हमारे पास वैल्यू बन सकती है क्या, zero point four into zero point three comes out to be zero point one two के बराबर plus zero point six into zero point seven comes out to be zero point four two के बराबर डिवाइडेड बाय वन। तो ये बन जाएगा हमारे पास कितना, जीरो पॉइंट फाइव फोर के बराबर। तो वैल्यू आ जाएगी हमारे पास कितनी, B is going to be the correct answer. अगला सवाल पूछा है, एक अर्बन एरिया है is located in plains having average climatic condition, ठीक है। The impervious area thereof for which drainage must be provided is 3.6 hectare. देखो इम्परवियस एरिया बोला है, ठीक है, अर्बन एरिया है पहली बात तो ये, और कंप्लीटली इम्परवियस बोल दिया है। For which drainage must be provided is 3.6 hectare and the design rainfall intensity is 2 centimeter per hour. The drains will be designed for a runoff of. आपसे ये जो है ये storm water drainage system design करवा रहा है, तो स्टॉर्म वाटर का क्यू पीक जानना चाह रहा है कितना होगा। The drain will be design for the runoff of, तो पीक डिस्चार्ज कितना हो सकता है स्टॉर्म वाटर का हमारे पास अर्बन एरिया में इज जनरली गिवन बाय, कह सकते हैं हम K into I into A के बराबर। K is run off coefficient, I is rainfall intensity और A हमारे पास जो होता है वो एरिया, कैचमेंट एरिया। यहां पर आपके पास कैचमेंट एरिया दे रखा है, बिल्कुल दे रखा है, catchment area is given to you. क्या आपके पास रेनफॉल इंटेंसिटी दे रखी है? बिल्कुल दे रखी टू सेंटीमीटर पर आवर। क्या आपके पास coefficient run off, coefficient of run off दे रखा है? नहीं दे रखा, लेकिन बोल रहा है इंपरवियस एरिया। इंपरवियस एरिया के लिए के की वैल्यू होती है वन के बराबर, क्योंकि इंपरवियस है, इंपरवियस है तो पानी जमीन में जाएगा ही नहीं, नहीं जाएगा तो कहां जाएगा, रन ऑफ में ही जाएगा पूरी तरीके से। तो यहां से निकालना चालू करते हैं, keeping the value to be K equal to one, हमारे पास यहाँ पर one into two centimetre per hour into area is given to you three point six hectare के बराबर। और डिस्चार्ज हमें चाहिए मीटर क्यूब पर सेकंड में, निकाल लेते हैं इसे मीटर क्यूब पर सेकंड में। ये बना हमारे पास टू इंटू सेंटीमीटर को लिखते हैं मीटर में, तो ये बनेगा ten to power minus two metre divided by seconds में चाहिए तो आवर को लिखते हैं sixty into sixty seconds into area hectare में दे रखा है, मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट कर लेते हैं three point six into ten to the power four metre square. तो यहां से हमारे पास this would come out to be S. Calculation बड़ी आसान सी भी हो सकती है, कैसे बनेगी जरा देखो। आपके पास ये दो जीरो इस चार जीरो के साथ इन दो जीरो के साथ मिलकर कैंसिल आउट हो सकते हैं। अब बचता है आपके पास क्या, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स और ये है थ्री पॉइंट सिक्स, तो ये बनेगा हमारे पास, इसको इससे कैंसिल आउट करते हैं और ये बनेगा हमारे पास जीरो पॉइंट वन टाइम्स, और जीरो पॉइंट वन इंटू टू करेंगे बचेगा कितना, zero point two metre cube per second के बराबर। आंसर क्या आ जाएगा हमारे पास, C is going to be the correct answer. तो कैलकुलेशन कई बार ऐसी आसान भी आती है आपको, वैसे भी कैलकुलेटर जो है वो वर्चुअल कैलकुलेटर अलाउड होने वाला है, फिजिकल अलाउड नहीं होगा, तो ऐसे कैलकुलेशंस भी हमारे पास जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कि हम कितनी आसानी से इसे कर लेते हैं। आंसर क्या हो जाएगा, C is the correct answer. अगला पूछा है the rainfall on five successive days in a catchment was two seven eight four and three centimetre, हर अलग अलग दिन दे रखी है। If the phi index for the storm is three centimetre per day तो total direct run off volume generated from a 195 kilometre square catchment is कितना होगा। तो देखो हमें ये जानते हैं कि फाई इंडेक्स होता है हमारे पास rainfall minus run off divided by time duration. तो यहां से निकल कर आएगा रन ऑफ, रन ऑफ निकल कर आएगा जो कि डेप्थ के टर्म्स में आता है, अगर उसमें एरिया मल्टीप्लाई कर दिया कैचमेंट एरिया तो वॉल्यूम निकल कर आ जाएगा। आसान सी बात है, कर लेते हैं कैलकुलेट। फाई इंडेक्स दे रखा है थ्री सेंटीमीटर पर डे, रेनफॉल दे रखी है हमारे पास, कितनी दे रखी है वो लेके चलना है जो कि हमारे पास फाई इंडेक्स से बड़ी हो। तो ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू हमें कैंसिल आउट करनी पड़ेगी, और कैंसिल आउट करनी पड़ेगी तो बचेगा क्या, सिर्फ और सिर्फ हमारे पास सात प्लस आठ प्लस चार minus the run off divided by time duration, मतलब तीन दिनों की बात चल रही है, थ्री डेज। तो ये बन जाएगा हमारे पास nine centimetre is equal to आठ चार बारह और सात उन्नीस, तो nineteen centimetre minus r, and r comes out to be how much, ten centimetre के बराबर। अगर आर आ गया टेन सेंटीमीटर बराबर, which is very good value, क्योंकि कैलकुलेशन में आसान बनाएगी हमें। तो अब बात करते हैं रन ऑफ के वॉल्यूम की। तो रन ऑफ का वॉल्यूम बनेगा हमारे पास रन ऑफ का जो भी डेप्थ है इनटू दी कैचमेंट एरिया. तो ये बनेगा हमारे पास रन ऑफ डेप्थ कितनी आ रही है, टेन सेंटीमीटर, और कैचमेंट एरिया है 195 किलोमीटर स्क्वायर। मीटर क्यूब में, मिलियन मीटर क्यूब में आंसर चाहिए, तो 10 into ten to the power minus two metre into 195 into ten to the power six metre square.
तो यहां से हमारे पास टेन टू पावर सिक्स को तो हम लिख सकते हैं मिलियन में, ठीक है, और ten to power minus two है और ये लिखा है वन नाइन फाइव जीरो, इस जीरो कंबाइन करते तो बनेगा नाइनटीन पॉइंट फाइव, तो nineteen point five million metre cube would come out to be the correct answer. Answer क्या हो जाएगा? नाइनटीन पॉइंट फाइव मिलियन मीटर cube हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो A is the correct answer. चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। The best estimate of runoff represented by 57 mm of runoff depth from a basin area 3300 kilometre square area is nearly कितना होगा? पहले यूनिट को जरा देखो आप, यूनिट क्या दे रखी? Cumec days, cumec days, cumec days और cumec days. What does a cumec days mean? Cumecs का मतलब होता है मीटर क्यूब पर सेकेंड, और इनटू डेज की बात कर रहे हैं। तो हमें बस इस पूरे खेल को समझने की जरूरत है। उन्होंने पूछा इस यूनिट के फॉर्म में है, कर देंगे कैलकुलेट। कैसे करना है जरा समझते हैं। हमारे पास यहां पर इफ यू टॉक अबाउट कि हमारे पास रन ऑफ जो best estimate of run off होगा, तो हम निकाल लेते हैं यहां पर रन ऑफ का, हमें वॉल्यूम ही चाहिए रन ऑफ का, क्योंकि हमारे पास यहां पर सेकंड से डेज कैंसिल आउट होंगे, जैसे भी करके हम इसको कन्वर्ट करके करना भी चाहें, but will actually require run off volume. और ये रन ऑफ वॉल्यूम कैसे मिल सकता है हमारे पास? जो भी हमारे पास रन ऑफ, रन ऑफ डेप्थ होगी हमारे पास into the area into days upon seconds. अच्छा, इनटू डेज अपॉन सेकंड्स को लिखने के लिए मैं यहां पर लिखता हूं क्या, I would write it at, यहां पर लिखता हूं मैं डेज बाय डेज। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें दिक्कत नहीं है, मैं इसको थोड़ा चेंज करता हूं, इसको चेंज करके लिखता हूं क्या, रेफर्ड एज 24 into sixty into sixty second के बराबर। तो अब ये क्वांटिटी बनेगी मेरे पास 57 mm into thirty three double zero, thirty three double zero kilometre square into days divided by 24 into sixty into sixty second. अच्छा, इसी को लिख सकते हैं क्या, 57 into ten to power minus three metre into double three double zero into ten to the power six metre square divided by 24 into sixty into sixty. अब जरा खेल देखना, इसे हटाकर, इसे हटाकर what I am writing is क्यूमेक्स और डेज की यूनिट को ऐसे ही लिख लिया। अब इसको जरा कैलकुलेट करते हैं तो what it should come out to be as, क्या बनना चाहिए, 57 into double three double zero divide by 24 divide by 60 divide by 60। अब हमारे पास बची कैलकुलेशन इसकी और इसकी, इससे कैंसिल आउट होगा, बचेगा ten to power three into ten to power three, तो यार है टू वन डबल सेवन आ रहा है, टू वन डबल सेवन, तो टू वन डबल सेवन कहीं दिखाई तो नहीं दे रहा, लेकिन हाँ टू वन सेवन फाइव जरूर दिखाई दे रहा है। आंसर क्या आ जाएगा, two one seven five cumec day के बराबर। आंसर क्या आ जाएगा, C is the correct answer. अगला सवाल पूछा है हमसे, surface run off represents the total water. Surface run off represent the total water, कौन से वाटर को रिप्रेजेंट करता है? देखो जब भी हम बात करते हैं टोटल सरफेस रन ऑफ की, टोटल सरफेस या टोटल रन ऑफ की बात करते हैं, टोटल रन ऑफ में क्या क्या चीजें आ जाती है? जो पानी बहता हुआ किसी स्ट्रीम में जा रहा है वो पानी कहां कहां से आ रहा है? एक तो आ रहा है डायरेक्ट रन ऑफ, ठीक है, जो कि कहां से आ रहा है, सरफेस से आ रहा है। एक आ रहा है हमारे पास प्रॉम्प्ट इंटरफ्लो, जो कि पानी जमीन में जाने के बाद कहीं से निकल के वापस से हमारे रिवर में आके मिल जाता है। कुछ आ रहा है हमारे पास हमारे ग्राउंड वाटर से, जो कि हमारे पास ग्राउंड वाटर फ्लो, जो कि हमारे पास हमारा बेस फ्लो। तो ये सब मिलाकर हमारे पास क्या बन जा रहा है, हमारा टोटल रन ऑफ। अच्छा, हमारे पास एक और भी हम कॉन्सेप्ट जानते हैं कि जो प्रेसिपिटेशन, जो बारिश होती है हमारे पास, इस बारिश का कुछ हिस्सा जाता है कहां पर, हमारे पास इन्फिल्ट्रेट करेगा, तो इन्फिल्ट्रेशन लिख सकते हैं। इन्फिल्ट्रेशन करने के बाद पानी कुछ मात्रा में हमारे पास इवेपोरेशन में जाएगा, कुछ पानी हमारे पास ट्रांसपिरेशन में जाएगा, और जो पानी इधर उधर नहीं जा पा रहा वो हमारे पास कहां जाएगा, रन ऑफ में जाएगा। एक ये भी कॉन्सेप्ट जानते हैं। अब ये समझने की बात है कि हमारे पास सरफेस रन ऑफ किसको रिप्रेजेंट करता है, flowing in surface channel after the rainfall. Rainfall के बाद जो पानी सरफेस चैनल में बह रहा है, क्या वही हमारा सरफेस रन ऑफ है? क्यों, हो सकता है वो पहले से बह रहा हो तो, तो हमारे पास ये आंसर तो नहीं हो रहा, उसके अंदर और भी अलग क्वांटिटी हो सकती है, बेस फ्लो भी हो सकता है उसके अंदर, उसको नहीं मान के चलेंगे। अच्छा, हमारे पास Flow in या flowing through all channels over a specific period of time. देखो रेनफॉल जो होती है हमारे पास, उसका जो रन ऑफ क्रिएट होता है, रन ऑफ में हमारे पास ये स्पेसिफाइड पीरियड ऑफ टाइम का कोई खेल अभी है नहीं, ठीक है, नहीं लेके चलना है हमारे पास यहाँ पर, इसको हम कंसिडरेशन में लेके नहीं चलते क्योंकि वो तो बहुत लंबे समय तक मिलता रहता है। Excluding the base flow in surface channel after the rainfall, rainfall के बाद जो सरफेस चैनल है उनमें से बेस फ्लो हटा दो तो क्या वो हमारे पास सरफेस रन बन जाएगा? नहीं, प्रॉम्प्ट इंटरफ्लो भी उसके अंदर आ सकता है, तो ये भी गलत हो जाएगा। Surface run off represent total water obtained after deducting from rainfall water what has infiltrated and or evaporated from the total rainfall. जो इन्फिल्ट्रेट हो गया, जो इवेपोरेट हो गया, या उसे ट्रांसपिरेशन और इवेपोरेशन दोनों साथ समझ लो, जो बचा है वही रन ऑफ है हमारे पास। तो बेस्ट आंसर इन सभी में से क्या हो सकता है? B is only going to be the correct answer. अगला सवाल पूछा है, as a flood wave passes a given section, किसी सेक्शन को मान लेते हैं हमारे पास कोई एक सेक्शन है और ये एक सेक्शन है हमारे पास of a river, the time of occurrence of the maximum stage and that of the maximum discharge will be such that, तो भाई यहां से पानी पास कर रहा है, कहीं से पानी तेजी से आया तो पानी यहां से तेजी से गुजरेगा जरूर, और गुजरने के बाद जब यहां का पानी ऑलरेडी प्रेजेंट है तो अब इस पानी को भी आगे जाना पड़ेगा। इन सिमिलर मैनर जो एम्प्टी स्पेसेस है उनमें पानी तेजी से आगे बढ़ता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप किसी भी जगह किसी समझ लो, आ, जब कभी कोई एरिया खाली होता है और वहां पर तेजी से कोई डिस्चार्ज आता है, तेजी से कोई पानी आता है, तो पानी पहले तेजी से आता है, फिर जब वहां पर पानी स्टे करना चालू करता है तो फिर वहां पर पानी का लेवल बढ़ता है। तो पहले आता है हमारे पास मैक्सिमम डिस्चार्ज और फिर आता है हमारे पास उसके बाद वहां पर स्टोरेज के कारण से पानी का लेवल बढ़ना कहलाता है स्टेज। तो हमारे पास यहां पर as the flood wave passes a given section of a river, the time of occurrence of the maximum stage and that of the maximum discharge will be such that the maximum discharge passes down before the maximum stage is attained. तो बिल्कुल सही बात है, पहले मैक्सिमम डिस्चार्ज पास करेगा फिर मैक्सिमम स्टेज आएगी। The maximum stage is attained before the maximum discharge passes. पहले पानी का लेवल कैसे बढ़ सकता है जब तो डिस्चार्ज ही वहां से पास नहीं किया हो इतना, ये हो नहीं सकता। The two events occur simultaneously, एक साथ कभी भी नहीं हो सकते।
क्योंकि स्टोरेज is another component जो कि क्रिएट होता है। No specific sequence would be universally assignable, ये गलत बात हो गई। आंसर क्या हो जाएगा? A is going to be the correct answer. The slope area method is extensively used in, तो स्लोप एरिया मेथड का यूज कहां पर करते हैं हम? देखो आपको पता होना चाहिए कि जब भी हम फ्लड मेजरमेंट करते हैं, क्या करते हैं? फ्लड या डिस्चार्ज मेजरमेंट की बात कर लो, फ्लड और डिस्चार्ज मेजरमेंट इन स्ट्रीम्स, तो कई सारी अलग अलग मेथड्स होती हैं मेजरमेंट करने की। ट्रांसड्यूसर मेथड्स हो गई, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मेथड हो गई, हमारे पास स्लोप एरिया मेथड हो गई, हमारे पास देर आर वेरियस मेथड्स। उनमें से हमारे पास हम हमेशा जो है जब भी मेजरमेंट करेंगे तो स्लोप एरिया मेथड के अंदर जनरली क्या होता है कि जो बहुत पहले कभी पुराने टाइम पीरियड में या प्रीवियसली कोई फ्लड आया होगा, कोई डिस्चार्ज आया होगा, हायर डिस्चार्ज, तो उसके हमारे पास साइड्स में हाई वाटर मार्क्स बने होते हैं, उनके बेसिस पता लगाते हैं कि कितना लेवल ऑफ डिस्चार्ज हमारे पास हो सकता होगा। तो development of the rating curve, rating curve का यहां पर कोई सिग्निफिकेंस नहीं है। Estimation of flood discharge based on high water marks, ये वाली बात सही है। Cases where shifting control exist, कोई मतलब नहीं इसका। Cases where back water effect is present, यहां पर भी कोई मतलब नहीं है इसका। आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास जो है वो B is going to be the correct answer. अगला सवाल पूछा है match list one with the list two and select the correct answer using the code given below the list. List one और लिस्ट टू में बात करते हैं। लिस्ट वन में चार चीजें पूछी है, location, stability, variation of discharge और प्लान फॉर्म। ठीक है, आगे लिस्ट टू की बात चल रही है पेरेनियल, डिग्रेडिंग, टाइडल और ब्रेडेड। इन दोनों को अगर देखोगे तो पहले वाले में बहुत ज्यादा रिलेट नहीं कर पाओगे, कॉलम टू या लिस्ट टू में रिलेट कर पाओगे। कहीं ना कहीं रिवर के टाइप से बात चल रही है। किससे बात चल रही है? रिवर के टाइप से। तो क्लासिफिकेशन ऑफ रिवर्स चल रहा है। जब रिवर का क्लासिफिकेशन करते हैं लोकेशन के बेसिस पर, तो लोकेशन के बेसिस पर रिवर का जो क्लासिफिकेशन होता है based on the location, river कहां कहां से पास कर रही है। पहले वो माउंटेन से निकलती है तो माउंटेनियस, फिर वो निकलती है प्लेन एरिया से, फिर वो पहुंचती है डेल्टा रीजन में, और फिर फाइनली जाके जब समुद्र में मिलती है तो वो बन जाता है हमारे पास टाइडल रीजन। तो लोकेशन के बेसिस पे रिवर को चार अलग अलग कैटेगरी में बांटा जा सकता है। और फिर बात करते हैं river classification based on the stability, कि भाई रिवर हमारे पास लंबे समय तक जो है वो वैसी ही बनी रहेगी या कुछ बदलाव आएंगे। तो हमारे पास अगर हम बात करें based on the हमारे पास सेडिमेंटेशन और दी स्काउरिंग, सिल्टिंग और स्काउरिंग के बेसिस पे या तो रिवर स्टेबल हो सकती है या रिवर एग्रेडिंग हो सकती है कि भाई स्काउरिंग ज्यादा हो रही हो, या फिर रिवर हमारे पास जो है वो सॉरी सिल्टिंग ज्यादा हो रही हो, या फिर डिग्रेडिंग हो सकती है कि रिवर हमारे पास समय के साथ जो है वो स्काउर करती चली जा रही हो। तो ऐसे में हमारे पास स्टेबिलिटी के बेसिस पे रिवर को डिग्रेडिंग, एग्रेडिंग या स्टेबल मिएंडरिंग कहा जा सकता है, जैसे नाम लेना हो वैसे लेके चलो। हमारे पास the third category that is variation of discharge. तो हमारे पास डिस्चार्ज वेरिएशन के बेसिस पे बात करें तो हमारे पास रिवर बन सकती है कैसी, अगर पूरे साल भर पानी चलेगा तो बनेगी पेरेनियल, अगर पानी नहीं है पूरे साल भर तो would come out to be as non perennial. इसके अलावा हमारे पास प्लान फॉर्म में, हमारे पास अगर हम बात करें प्लान फॉर्म में तो प्लान के केस में रिवर को अलग अलग कैटेगरी में बांटा जा सकता है, रेफर्ड एज क्या, तो हमारे पास रिवर बन सकती है क्या, ब्रेडेड बन सकती है, रिवर बन सकती है मिएंडरिंग, रिवर बन सकती है स्ट्रेट। तो ऐसे प्लान के रूप में अलग अलग तरीके से रिवर को बांटा जा सकता है। अब अगर बात करें कि लोकेशन के बेसिस पे रिवर कौन सी वाली कैटेगरी में बन रही है, तो टाइडल बन रही है, टाइडल की लोकेशन है। स्टेबिलिटी के बेसिस पे पेरेनियल या ब्रेडेड या डिग्रेडिंग, तो degrading would be the correct answer. Variation of discharge के बेसिस में पेरेनियल बन जाएगा हमारा करेक्ट आंसर, और your plan form के बेसिस में बन जाएगी ब्रेडेड रिवर। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास, थ्री टू वन फोर, कहीं पर दे रखा है ऐसा three two one four, yes, D is the correct answer. अगला सवाल है हमारे पास, match list one with the list two and select the correct answer using the code given below the list. चार नाम पूछे गए हैं, फाई इंडेक्स बोला है, स्लोप एरिया मेथड की बात चल रही है, फ्लो ड्यूरेशन कर्व और डाइल्यूशन टेक्निक है, और वहीं पर यहां पर जो है वो लिस्ट में देखा है dependable flow, reservoir regulation, steady stream discharge determination, run off volume और अनस्टेडी स्ट्रीम डिस्चार्ज डिटर्मिनेशन। चलिए ठीक है, बात करना चालू करते हैं। फाई इंडेक्स के बारे में क्या जानते हैं? फाई इंडेक्स जो है वो हमारे पास क्या बताता है, एवरेज इन्फिल्ट्रेशन बताता है, एवरेज इन्फिल्ट्रेशन रेट को बताता है। तो हमारे पास यहां पर अगर हम बात करें फाई इंडेक्स को यहां पर से किससे रिलेट करेंगे, तो हमारे पास यहां पर रिलेट करने के लिए dependable flow, reservoir regulation, steady stream discharge determination, run off volume, unsteady stream discharge determination, यहां से तो किसी से भी रिलेट नहीं कर रहा। लेकिन फाई को लिखने का एक और तरीका है, फाई इंडेक्स लिखने का एक और तरीका है, that is basically equal to what, rainfall minus the run off divided by the time duration for which effective rainfall occurs. तो यहां से रन ऑफ का हम रन ऑफ वॉल्यूम निकाल सकते हैं, अगर हमें क्या पता हो हमारा कैरेक्टर सॉरी कैचमेंट एरिया पता हो, तो हम फाई इंडेक्स को रिलेट करेंगे किसके साथ, रन ऑफ वॉल्यूम के साथ। अब देखो दो मेथड है, डाइल्यूशन टेक्निक हो गया, स्लोप एरिया मेथड हो गया। ये दोनों ही मेथड जो है वो स्ट्रीम फ्लो या स्ट्रीम डिस्चार्ज को मेजर करती है, स्ट्रीम फ्लो या स्ट्रीम डिस्चार्ज को मेजर करती है। तो हमारे पास यहां पर दो तरह की स्ट्रीम है, एक स्टेडी स्ट्रीम डिस्चार्ज, एक unsteady stream discharge. Dilution technique के अंदर क्या होता है, हम जो है वो रिलेट करते हैं कि हमने कोई एक केमिकल को कहीं पर इंसर्ट किया किसी फ्लोइंग स्ट्रीम में, फिर हम उसका डाइल्यूशन चेक करते हैं सम अदर पॉइंट। तो यहां पर हमारे पास स्टेडी नेचर होना जरूरी है to have the continuity equation to be valid. तो ऐसे केस में हमारे पास dilution technique steady stream discharge determination के लिए हेल्प कर जाएगी और स्लोप एरिया मेथड जनरली हमारे पास अनस्टेडी स्ट्रीम डिस्चार्ज डिटर्मिनेशन के लिए रिलेट कर जाएगी। अब ऐसा हमारे पास another is flow duration curve. Flow duration curve हमारे पास जो है वो क्या बताता है, फ्लो को बताता है कि हमारे पास फ्लो जो है वो किस कंडीशन में कैसे होने वाला है। तो हमारे पास यहां पर पहले वाले के लिए आंसर है फोर, दूसरे वाले के लिए फाइव। तो पहले का फोर और दूसरे का फाइव, कहीं पर ऐसा कॉम्बिनेशन है क्या? बिल्कुल है। पहले का फोर दूसरे का फाइव। हमारे पास डी के लिए हो रहा है थ्री और सी के लिए हो जा रहा है क्या, डिपेंडेबल फ्लो। तो फ्लो ड्यूरेशन कर्व एक्चुअली में हमारे पास जो है वो किससे रिलेट कर रहा है, डिपेंडेबल फ्लो से रिलेट कर रहा है। Why are we not going with the reservoir regulation? Reservoir flow duration curve नहीं बनाते, वहां पर हम चेक करते हैं कि हमारे पास कैसे समय के साथ डिस्चार्ज और स्टेज में वेरिएशन आते चले जा रहा है। तो ऐसे में हमारे पास आंसर क्या हो जाएगा, D is going to be the correct answer. अगला सवाल पूछा है, how is the averaging velocity along the vertical in wide stream obtained. तो जब भी हम स्ट्रीम में डिस्चार्ज मेजरमेंट करते हैं, पता करना पड़ता है डिस्चार्ज के डिस्चार्ज पता करने के लिए पूरी स्ट्रीम का एरिया तो पता होना चाहिए, क्रॉस सेक्शन एरिया क्या हो और उसमें वेलोसिटी कितनी हो। अब चूंकि पूरी स्ट्रीम में डेप्थ अलग अलग है, अलग अलग जगहों पर वेलोसिटी अलग होगी फ्लो की, तो हमें अलग अलग पॉइंट पर जाकर वेलोसिटी मेजर करनी पड़ती है। लेकिन डिपेंड करता है कि हमारे पास स्ट्रीम कैसी है। अगर वाइड स्ट्रीम है तो हमें हमारे पास वेलोसिटी मेजर करनी पड़ती है एट हाफ द डेप्थ. अगर हमारे पास हमारी स्ट्रीम शैलो है, क्या है, शैलो स्ट्रीम है, तो शैलो स्ट्रीम के केस में हम जो है सरफेस से 0.6 टाइम्स द डेप्थ हम जो है वो नीचे जाते हैं और वहां पर जाकर मेजरमेंट करते हैं वेलोसिटी का by the help of the current meter. और अगर हमारे पास डीप स्ट्रीम्स होती है, तो डीप स्ट्रीम के केस में हम एवरेजिंग करते हैं वेलोसिटी की, जब हम उसे दो अलग अलग पॉइंट पे मेजर करते हैं, कहां से, सरफेस से 0.2 मीटर की डेप्थ पे और सरफेस से 0.8 मीटर की डेप्थ पे वेलोसिटी कैलकुलेट करके उनकी एवरेजिंग करके हम पता लगाते हैं कि हमारी एवरेज वेलोसिटी क्या होगी। तो एवरेज वेलोसिटी निकालना किसी भी वाइड स्ट्रीम के अंदर तरीका है क्या, at the half the depth of the stream पर। क्लियर है बात? The last one does not satisfy for the any of the condition. Answer क्या हो जाएगा, C is the correct answer. अगला पूछा है calibration of a current meter. Current meter क्या है हमारे पास? हमारे पास वेलोसिटी मेजरिंग डिवाइस है जो कि हमारे पास किसी भी कंडीशन में वेलोसिटी मेजर कर सकता है। दो तरह के होते हैं, एक होता है हमारे पास हॉरिजॉन्टल शाफ्ट, ये से हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल करंट मीटर, और एक कहला रहा है हमारे पास वर्टिकल करंट मीटर। तो वर्टिकल करंट मीटर में क्या होता है कि हमारे पास एक्सिस वर्टिकल बन जाती है, हॉरिजॉन्टल करंट मीटर में एक्सिस हॉरिजॉन्टल बन जाती है, और ये हमारे पास इंक्लाइंड फ्लोज के लिए भी सुटेबल हो जाता है, इंक्लाइंड फ्लो सुटेबिलिटी। क्लियर है बात? और हमारे पास यहां पर अगर हम बात करें in channel flow measurement is done in a, तो कैलिब्रेशन करना है। कैलिब्रेशन करना है मतलब कि हमारे पास हम कितनी वेलोसिटी वाली स्ट्रीम को मेजर कर रहे हैं और उससे जो डाटा निकल कर आएगा वो डाटा सही भी है नहीं, तो हम उसके लिए कैलिब्रेशन करने टाइम क्या करते हैं, एक हमारे पास कंप्लीटली स्टिल वाटर टैंक रखते हैं और उसमें हम एक बोट के नीचे करंट मीटर को लगाकर बोट को एक स्पीड से चलाते हैं। तो बोट जिस स्पीड से चल रही है, अगर करंट मीटर ने भी उतनी ही स्पीड दे दी पता लगाकर, तो इसका मतलब करंट मीटर सही जा रहा है। और this is how the calibration is done. तो उसे कहा जाता है बेसिकली टोइंग टैंक। क्या कहते हैं उसको? टोइंग टैंक कहते हैं। This is how a towing tank would look like. कि एक स्टिल वाटर टैंक है हमारे पास, इसके अंदर हमारा एक बोट है जिसे हम जो है वो इसके साथ में हम हमारे करंट मीटर को इंस्टॉल करते हैं और हम इसे चलाते हैं किसी एक स्पीड से, और उसी स्पीड से करंट मीटर ने भी हमें स्पीड निकाल कर दी तो that would basically be the correct current meter. और हमारे पास इसको हम कहते हैं क्या, towing tank. This is what is basically referred as a towing tank. आगे बात करते हैं, another one that we have is, अगला क्वेश्चन है, a stilling well is required when the stage measurement is made by employing. तो स्टेज मेजरमेंट है मतलब कि किसी भी स्ट्रीम के अंदर पानी की डेप्थ को कैलकुलेट करना अलग अलग तरीके से कर सकते हैं। या तो हम कैलकुलेट कर सकते हैं by the help of the bubble gauge, जहां पर हम pressure, hydrostatic pressure of water का इस्तेमाल करते हैं। किसका? हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर ऑफ वाटर का, हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर ऑफ वाटर का इस्तेमाल करते हैं। एक होता है फ्लोट गेज रिकॉर्डर। तो फ्लोट गेज रिकॉर्डर ही हमारे पास स्टिलिंग वेल में लगता है। स्टिलिंग वेल में क्यों लगता है? ताकि हम क्यों यहां पर हम क्या कर पाते हैं, we are able to we are able to avoid we are able to avoid waves effect and turbulence effect. इसीलिए स्टिलिंग वेल के अंदर फ्लोट गेज रिकॉर्डर लगाया जाता है, जिसमें कि हमारे पास टर्बुलेंस खत्म हो जाता है, वेव्स का इफेक्ट खत्म हो जाता है, तो पानी का एक्चुअल लेवल क्या है वो पता कर पाते हैं। वर्टिकल स्टाफ गेज हमारे पास जो है वो हमारे पास जनरली हम इसे पियर्स और अबटमेंट के ऊपर इंस्टॉल कर देते हैं और डायरेक्टली इसे रीड किया जा सकता है। इंक्लाइंड स्टाफ गेज यूज नहीं होता। आंसर क्या हो जाएगा? B is going to be the correct answer. ऐसा कुछ आपका स्टिलिंग वेल दिखाई देगा। रिवर है, रिवर से आपने जो है वो पाइप को कनेक्ट कर लिया और यहां से पानी इंटेक जा रहा है। पानी इंटेक जाने के बाद आपके पास यहां पर चाहे कितना भी टर्बुलेंस हो, यहां टर्बुलेंस नहीं होगा, यहां पर पानी का लेवल सिर्फ आपके पास काफी स्टिल रहेगा, तो स्टिलिंग वेल इसे नाम दे दिया गया। यहां पर लगा हुआ है फ्लोट जो पानी को, पानी के लेवल को रिकॉर्ड करता रहेगा और बताता रहेगा। तो हमारे पास आंसर क्या हो जाएगा? Float gauge recorder. अगला पूछा है वेडिंग टेक्निक क्या होती है। तो वेडिंग टेक्निक का हमारे पास मतलब ये होता है कि जब भी हम किसी शैलो डेप्थ के अंदर खड़े होकर करंट मीटर से जब भी हम पानी की वेलोसिटी स्पीड नापते हैं उसे कहा जाता है वेडिंग टेक्निक। तो to determine velocity of sea wave during tsunami, नहीं, हम जहां पर सी की बात करेंगे तो यहां पर टर्बुलेंस ज्यादा है और डेप्थ ज्यादा है, इसको हम वैसे ही मेजर नहीं कर रहे। और सुनामी वाला वर्ड तो वैसे ही खत्म हो जाता है क्योंकि हम यहाँ पर वेलोसिटी को तो इस तरह से मेजर ही नहीं करते। To determine the thickness of canal lining in alluvial soil, ये बिल्कुल भी तरीका सही नहीं है। To measure the volume of dredging material in harbours, ये कोई मतलब ही नहीं है। To determine velocity of flow in shallow streams, यही एक तरीका होता है जिसे कहते हैं वेडिंग टेक्निक। आंसर क्या हो जाएगा? D is the correct answer. अगला पूछा है the following four hydrological features have to be estimated और taken as inputs before one can compute the flood hydrograph at any catchment outlet. तो देखो हमें फ्लड हाइड्रोग्राफ बनाना है किसी भी कैचमेंट आउटलेट पे, कैलकुलेशन कैसे करेंगे? The correct order in which they have to be employed in computation is what. तो देखो सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए, आपको ये पता होना चाहिए कि हाइड्रोग्राफ क्या होता है। अगर हाइड्रोग्राफ तो होना चाहिए जिसमें कि हम डिस्चार्ज वर्सेस टाइम का रिलेशनशिप हो, पहली बात तो ये। अब आपके पास यहां पर जो है आपको ये पता होना चाहिए कि आपके पास डेप्थ ऑफ रन ऑफ है कितना एक्चुअली में। डेप्थ ऑफ रन ऑफ निकालने के लिए अगर हम बात करें तो हमारे पास रन ऑफ की डेप्थ होनी चाहिए, ठीक है, फ्लड हाइड्रोग्राफ पे जाना है तो रन ऑफ की डेप्थ होनी चाहिए, हाइड्रोग्राफ होना चाहिए आपके पास पहले से। तो ऐसे में आपके पास if you have the run off depth और नहीं है तो कैसे निकालेंगे रन ऑफ डेप्थ? निकाल सकती phi index equal to P minus R by T के कॉन्सेप्ट से। एक बार रन ऑफ डेप्थ आ गई आपके पास, now what you can do is आप जो है वो यहां से कैलकुलेट कर सकते हैं क्या, यूनिट हाइड्रोग्राफ और डायरेक्ट रन ऑफ हाइड्रोग्राफ दोनों कर सकते हैं, जैसे करना वैसे करके चल सकते हैं। अगर यूनिट हाइड्रोग्राफ है तो डायरेक्ट रन ऑफ हाइड्रोग्राफ में करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यूनिट हाइड्रोग्राफ के जो भी ऑर्डिनेट्स हैं उसमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको डायरेक्ट रन ऑफ हाइड्रोग्राफ, या फिर आप कह सकते हो effective depth of run off, या फिर और आप कर सकते हो अगर डीआरएच से यूएच में जाना है तो आप कर सकते हो डीआरएच डिवाइडेड बाय आर, तो यहां से आ जाएगा डीआरएच या फिर यहां से आ जाएगा यूएच, बात एक ही पड़ेगी। और फिर यहां से आप अगर फ्लड हाइड्रोग्राफ में जाना चाहते हो तो फ्लड हाइड्रोग्राफ में जाने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, आप अपने डीआरएच में अगर बेस फ्लो को मिला दो तो आपके पास बन जाएगा क्या आपका फ्लड हाइड्रोग्राफ। तो ये काफी सिंपल कॉन्सेप्ट है। तो आपको चाहिए डीआरएच, और डीआरएच चाहिए तो डीआरएच कहां से आएगा, तो DRH divided by R U H करना ये गलत हो जाएगा। तो हम डायरेक्टली क्या करेंगे, जो यूनिट हाइड्रोग्राफ है उसमें हम रन ऑफ की डेप्थ मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास डीआरएच आएगा। तो यहां से इसको डीआरएच को हटा के लिखते हैं कि हमने पहले किसी भी रेन हाइड्रोग्राफ में से जो भी हमारे पास हो, हमने रन ऑफ डेप्थ का कॉन्सेप्ट यूज करके यूनिट हाइड्रोग्राफ कैलकुलेट किया, यूनिट हाइड्रोग्राफ से हमने रन ऑफ की डेप्थ मल्टीप्लाई करके डीआरएच निकाला, डीआरएच में से बेस फ्लो को प्लस किया, पता चला फ्लड हाइड्रोग्राफ आया। आंसर क्या हो सकता है हमारे पास यहाँ पर, एक रेनफॉल हाइड्रोग्राफ तो होना ही चाहिए पहले नंबर पर, फिर आपके इन्फिल्ट्रेशन इंडेक्स को भी फाइव इंडेक्स से वो होना चाहिए आपके पास, फिर यूनिट हाइड्रोग्राफ निकल कर आएगा, फिर उससे आप डीआरएच कैलकुलेट करके फिर बेस फ्लो ऐड करोगे तब जाकर आएगा आपके पास आपका फ्लड हाइड्रोग्राफ। तो सही सीक्वेंस क्या बननी चाहिए, बननी चाहिए आपके पास सही सीक्वेंस 2 3 1 4। 2 3 1 4 कहां दिखाई दे रहा है, यहां दिखाई दे रहा है, C is the correct answer. Clear है बात इतनी? चलिए, so dear student, this was today's session. मैं आशा करता हूं काफी कुछ आपको सीखने को मिला होगा और ऐसे ही मिलते हैं अगले सेशन में। Till then, good bye.